Hello and welcome to online concept. तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की जो स्थापना हुआ था उससे रिलेटेड पूरा वीडियो को देखने वाले हैं। पूरा वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आपका बीपीएससी का बीपीएससी का टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना किनके द्वारा किया गया था? तो याद रखिएगा 28 दिसंबर 1885 में किनके द्वारा किया गया था? तो ए ओ ह्यूम के नाम याद रख लीजिएगा, ए ओ ह्यूम, ए ओ एच का नाम याद रखिएगा, ए ओ ह्यूम का नाम याद रख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। ए ओ ह्यूम जो है 1884 में भारतीय राष्ट्रीय संघ बनाए थे, ठीक ना, भारतीय राष्ट्रीय संघ जिसको इंग्लिश में हम लोग इंडियन नेशनल यूनियन के नाम से उन्होंने बनाया था 1884 में। लेकिन बाद में क्या हुआ, बाद में 1885 में जब पहला अधिवेशन हुआ था, पहला अधिवेशन हुआ था 1885 में बॉम्बे में हुआ था। कहाँ पे? तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत पाठशाला में हुआ था। वहाँ पे इन्होंने नाम बदल दिया। कौन नाम बदले? तो दादा भाई नौरोजी जो थे पहले अधिवेशन में आए और इसका नाम का सुझाव दिए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। फिर उसका नाम बदल दिया गया और क्या से नाम बदल दिया गया? तो इंडियन नेशनल यूनियन से इसको भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में बदल दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट देख लीजिए, पहला तो हम लोग अधिवेशन समझ गए हम लोग अच्छे से। देखिए आगे देख लीजिए, कलकत्ता में हुआ था। तो कलकत्ता, कलकत्ता की बात करें तो कलकत्ता के प्रसिद्ध वकील व्योमेश चंद्र जो चटर्जी थे वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष चुने गए थे। तो पहला अध्यक्ष कौन था? तो याद रखिएगा व्योमेश चंद्र चट बनर्जी। व्योमेश चंद्र बनर्जी जो थे वो पहले क्या चुने गए थे? भारतीय राष्ट्रीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष चुने गए थे। बॉम्बे में हुए कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में, पहला अधिवेशन बॉम्बे में हुआ था, कहाँ? संस्कृत के पाठशाला में हुआ था। तो बॉम्बे में के पहला अधिवेशन में बहत्तर परसेंट लोग आए थे, बहत्तर पर लोग आए थे, बहत्तर परसेंट बोल रहा हूँ, बहत्तर लोग इसमें सम्मिलित हुए थे, ठीक है। लेकिन पहला में, दूसरा में, दूसरा कब हुआ था अधिवेशन? तो दूसरा अधिवेशन कोलकाता में हुआ था। कोलकाता में दूसरा अधिवेशन हुआ था 1886 में, 1886 में हुआ था। तो जिसमें सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस की महत्वपूर्ण भूमिका थी। कौन थे दो इंपॉर्टेंट लोग? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी और आनंद मोहन थे, काफी इंपॉर्टेंट थे। नेक्स्ट देख लीजिए, महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इंडियन एसोसिएशंस का कांग्रेस में विलय कर दिया गया। इंडियन एसोसिएशन था पहले, तो उसको कांग्रेस में मर्ज कर लिया गया था। आगे देख लेते हैं हम लोग कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन, जो पहला अधिवेशन जो हम लोग के बॉम्बे में हुआ था, दूसरा अधिवेशन में कितने लोग आए थे? तो 434 लोग इसमें पार्टिसिपेट किए थे। जिसका अध्यक्ष बात करें तो अध्यक्ष किनको बनाया गया था? तो दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बना लिया गया था। तो याद रखिएगा दूसरे अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी को अध्यक्ष बना लिया गया था। दूसरा अधिवेशन कोलकाता में हुआ था, तो याद रखना ये भी आपको। नेक्स्ट हम लोग आते हैं तीसरा अधिवेशन जो हुआ था 1886 में 1887 में तीसरा अधिवेशन मद्रास में हुआ था। मद्रास में हुआ था तीसरा अधिवेशन, जिसमें बदरुद्दीन तैयब जी को अध्यक्ष बना दिया गया था और ये मुस्लिम, पहले मुस्लिम थे जिनको बना दिया गया था अध्यक्ष, ठीक है। तो तीसरे अधिवेशन में बदरुद्दीन तैयब को बना दिया गया था अध्यक्ष तीसरे अधिवेशन में। और तीसरे अधिवेशन में 607 लोग आए थे, 607 लोग पार्टिसिपेट किए थे। नेक्स्ट बात करेंगे चौथा जो अधिवेशन हुआ था ना 1888 में, 1888 में चौथा अधिवेशन जो हुआ था वो इलाहाबाद में हुआ। देखो पहला कब हुआ था याद करो, पहला बॉम्बे में हुआ था, दूसरा कोलकाता में हुआ था, तीसरा मद्रास में हुआ था, चौथा इलाहाबाद में हुआ था। तो ये आपको याद रखना है। जिसका जो अध्यक्ष बात करें ना, अध्यक्षता का बात करें तो जॉर्ज यूलो को बना दिया गया था, जॉर्ज यूलो को बना गया दिया गया था। उसमें 1248 लोग पार्टिसिपेट किए थे, 1248 लोग पार्टिसिपेट किए थे। ये था इंपॉर्टेंट आपका। नेक्स्ट आगे हम लोग देख लेते हैं, आगे हम लोग बात करेंगे कांग्रेस की स्थापना का लक्ष्य क्या था। तो देखो आगे कुछ कुछ इंपॉर्टेंट है वो भी निकल कर इसमें आपके सामने आ जाएगा। क्वेश्चन कैसा पूछता है एग्जाम्स के अंदर वो भी देख लीजिएगा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना के संदर्भ के प्रयास ये भी माना जाता है कि ह्यूम को ह्यूम को तत्कालीन वायसराय ड-, डफरीन द्वारा बना दिया गया था। डफरीन ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना को सुझाव दिया था। अब पूछेगा क्वेश्चन कि सुझाव किनके द्वारा दिया गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को बना दो, तो डफरीन द्वारा। उस समय के जो वायसराय थे उनको उसका नाम है, हम लोग डफरीन के नाम से जानते हैं। और याद करने का तरीका बताया था कि कांग्रेस का, आ, आपका कांग्रेस का आ, के समय में कौन रहेगा, तो डफर रहेगा, कोई डफर ही होगा जो कांग्रेस का बनाया जाएगा। तो कांग्रेस का याद रखिएगा डफरीन के नाम से याद रखिएगा, उसी के समय में वायसराय थे। नेक्स्ट देख लीजिए, लाला लाजपत राय का विचार था कि ये, ये संस्था इसलिए बनी है, जैसे इस किसका बात करिए, संस्था का मतलब कांग्रेस का बात करें, संस्था का बात किया जा रहा है, Indian National Congress का बात किया जा रहा है, जो अंग्रेजी राज की रक्षा हेतु बनाया गया सेफ्टी वैल्यू को वर्ड, एक नाम उन्होंने बताया था कि ये सेफ्टी वैल्यू है किसका, तो ये अंग्रेज लोग का कुछ प्लान बनाया हुआ है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। किनके द्वारा, लाला लाजपत राय द्वारा। लाला लाजपत राय द्वारा यंग इंडिया नामक एक, एक मैगजीन छापा जाता था, उसमें उन्होंने क्या लिखा कि कांग्रेस को डफरीन का दिमाग का उपज बताया गया था। तो कांग्रेस क्या बनाया हुआ है, तो डफरीन द्वारा बनाया हुआ एक दिमाग है जो कि कुछ दिमागी उपज है, जो कि कांग्रेस का नाम बताया गया, नो कांग्रेस का स्थापना किया गया। लाला लाजपत राय द्वारा एक मैगजीन में लिखा गया था, तो यंग इंडिया नाम याद रखिएगा। इन यंग ये कहाँ पे लिखे थे, तो कांग्रेस को डफ, डफरीन के दिमाग का उपज है, ये कहाँ लिखा हुआ था, कहाँ लिखवाया था, तो यंग इंडिया नामक मैगजीन के, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, वाइसराय कर्जन। वाइसराय कर्जन की कांग्रेस के बारे में कुछ पॉइंट बताया था। ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम में, बीपीएससी का एग्जाम में पूछ चुका है। ये पूरा लाइन दे दिया गया था उस एग्जाम्स के अंदर और पूछा कि ये किनके द्वारा कहा गया है, तो यह है करजन द्वारा किया गया है। करजन द्वारा कहा गया था, क्या कहा गया था कि कांग्रेस अपनी मौत की घड़ियां गिन रहा है, भारत के रहते हुए मेरी एक सबसे बड़ी इच्छा है कि उसे शांतिपूर्ण मरने में मदद कर सकूं। ठीक है, ये था किसका कहना, तो ये करजन का कहना था। करजन की कांग्रेस के बारे में एक अन्य टिप्पणी ये भी थी कि कांग्रेस एक गंदी चीज़ है, ठीक है, गंदी चीज़ है और एक देशद्रोही संगठन भी है। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। कांग्रेस ने सॉरी तिलक ने तिलक ने कांग्रेस के बारे में भी एक लाइन कहा था। क्या कहा? यदि वर्ष में एक बार मेढक की तरह टर, टराएगा तो कुछ नहीं मिलेगा। तो ये बात किसने? तिलक ने कहा था। सेम आगे भी बात बताया गया कि बंकिम चंद्र चटर्जी जो थे वो कांग्रेस के बारे में कहें कि कांग्रेस के लोग जो हैं वो पद के भूखे हैं। याद रखिएगा, ये बोला गया था बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा। लाला लाजपत राय का बात करें तो लाला लाजपत राय ने कांग्रेस सम्मे-, सम्मेलनों के शिक्षित भारतीयों के वार्षिक राष्ट्रीय मेला की संख्या दी थी। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, लॉर्ड डफरिन ने कांग्रेस को कलकत्ता अधिवेशन में के बाद कांग्रेस का सदस्यता को उदान भेज दिया था। ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, कुछ ऐसा पॉइंट है जो इंपॉर्टेंट है, बस ज़्यादा नहीं आपको याद रखना है। 1892 में भारतीय परिषद अधिनियम में, अ, आंशिक दबाव में पारित किया गया था। याद रखिएगा 1892 में। 1887 में, जैसे मैंने पहले बताया आपको, बदरुद्दीन तैयब को कांग्रेस के पहले अध्यक्ष जो चुने गए थे, कांग्रेस के एक अध्यक्ष थे जो कि पहले मुस्लिम थे, पहले नहीं थे लेकिन पहले मुस्लिम थे वो जो अध्यक्ष के तौर में चुने गए थे। ठीक है, याद रखिएगा। 1888 में जॉर्ज येलो प्रथम अंग्रेज थे। ठीक है, याद रखिएगा, जॉर्ज येलो थे, थे जो कांग्रेस के अध्यक्ष निभाए थे, वो कौन थे? तो अध्यक्ष निभाए थे 1888 में। 1888 में, जैसे मैंने आपको पहले बताया, पहले आपको एक इंपॉर्टेंट जानकारी दिया था जो कि चार अधिवेशन हुआ था जिसके अंदर अलग-अलग लोग भी पार्टिसिपेट किए थे, जिसके अंदर अलग-अलग, अ, लोग, अ, जैसे जैसे कांग्रेस आगे बढ़ता रहा लोग उससे जुड़ते रहे और लोग बढ़ते रहे। ठीक है, नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, दादा भाई नौरोजी को किस नाम से जाना जाता है? तो grand old man of the India के नाम से भी जाना जाता है। लास्ट इसमें पॉइंट ये है कि रमेश चंद्र दत्त जो हैं, रमेश चंद्र दत्त ने भारत के आर्थिक इतिहास की पहली पुस्तक लिखा था। पहला इकोनॉमिकल बुक बात करेंगे तो इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया लिखा था। कौन? रमेश चंद्र दत्त ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट जानकारी थे, पूरा क्वेश्चन इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट बनते हैं, एक एक लाइन से क्वेश्चन बनते हैं, तो पूरा को अच्छे से वीडियो को देखें। तो नीचे आप कमेंट में हमें बता सकते हैं आपको कैसा लगा इस पूरा वीडियो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.